Four, three, two, one. आम चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही देश में चुनाव सुधार के मुद्दे फिर से चर्चा में आ गए हैं। काले धन पर रोक लगाने और नकदी का लेन देन घटाने के लिए ढाई साल पहले नोटबंदी जैसा ऐतिहासिक कदम उठाया गया था। इसके बावजूद कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि इस बार चुनावी खर्च के सारे रिकॉर्ड टूटने वाले हैं। Centre for media studies CMC के अनुसार इस चुनाव में पचास हज़ार करोड़ रुपए तक खर्च हो सकते हैं। Carnegie Endowment for International Peace के मुताबिक साल 2019 का भारतीय आम चुनाव अमेरिकी चुनावी खर्चे को भी पीछे छोड़ देगा। इसने ब्यौरा दिया है कि 2016 के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव और संसदीय चुनावों में 650 करोड़ डॉलर मौजूदा विनिमय दर के अनुसार छियालीस करोड़ रुपए खर्च हुए थे। इसके बरक्स भारत में 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में पैंतीस करोड़ रुपए 500 करोड़ डॉलर खर्च हुए थे। लेकिन भारतीय आम चुनाव 2019 में अमेरिकी चुनावों के खर्च का आंकड़ा आसानी से पार हो सकता है। ऐसा हुआ तो यह दुनिया का सबसे खर्चीला चुनाव होगा। देश में चुनावों पर होने वाले अथाह खर्च को भारतीय जनतंत्र की एक बड़ी बीमारी के रूप में देखा जाता है। इसमें भारी मात्रा में काले धन का लेन देन होना एक बात है और इससे भी बुरी बात यह है कि साधारण भारतीय जन चुनाव प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं और व्यवस्था तेज़ी से धनवानों के कब्जे में जा रही है। यही नहीं, चुनावों में भारी भरकम रकम फूंकने की बाध्यता ने राजनीतिक नेतृत्व को भ्रष्ट बनाया है, जिसके चलते संतुलनकारी शक्ति के रूप में उसकी भूमिका संदिग्ध हो गई है। इस समस्या से निपटने के लिए चुनाव आयोग ने खर्च सीमा तय करने और चंदे की व्यवस्था में पारदर्शिता लाने की पहल की, लेकिन उसके हर कदम को तोड़ पार्टियों ने निकाल लिया। दिखाने के लिए उन्होंने आय व्यय के आंकड़े ज़रूर पेश किए, पर इस मामले में पारदर्शिता बरतने पर कतई राज़ी नहीं हुई।
अभी हर लोकसभा प्रत्याशी के चुनाव खर्च की सीमा 70 लाख रुपए तय की गई है, जो 2014 में 28 लाख थी। खर्च के लिए एक बार में दस हज़ार रुपए से अधिक नगद राशि कोई उम्मीदवार किसी को नहीं दे पाएगा। प्रत्याशी को नया बैंक खाता खुलवाना पड़ेगा, जिसकी जानकारी जिला निर्वाचन दफ्तर को देनी होगी। लेकिन ये सारे निर्देश व्यवहार में किस हद तक लागू होंगे, इसका कुछ अंदाज़ा चुनावी तिथियों की घोषणा से ठीक पहले आई विज्ञापनों की बाढ़ को देखकर लगाया जा सकता है। Association for democratic reforms ADR जैसी संस्थाएँ चुनाव के बाद बताती हैं कि अमुक पार्टी ने इतने खर्च किए या इतने बाहुबली चुनाव जीत गए। अपनी इस भूमिका को लेकर चुनाव के दौरान भी उन्हें सचेत रहना चाहिए। नियमों का उल्लंघन होते ही उन पर चर्चा हो तो शायद हालात बदलें। न्यूजीलैंड के क्राइस्टचर्च में हुए आतंकी हमले से पूरी दुनिया सकते में है। यहाँ शुक्रवार को अल नूर मस्जिद और लिनवुड मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गए लोगों पर हथियारबंद हमलावरों ने अंधाधुंध गोलीबारी की, जिसमें 50 के आसपास लोग मारे गए और कई घायल हो गए। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डर्न ने इसे आतंकवादी घटना करार देते हुए देश के इतिहास का सबसे काला दिन बताया। मुख्य हमलावर की पहचान 28 वर्षीय ब्रेंटन टैरेंट के रूप में हुई है, जो ब्रिटिश मूल का ऑस्ट्रेलियाई नागरिक है। उसने हमले के पहले the great replacement शीर्षक से एक सनसनीखेज मैनिफेस्टो लिखा था, जिसमें उसने हज़ारों यूरोपीय नागरिकों की आतंकी हमलों में गई जान का बदला लेने के साथ श्वेत वर्चस्व कायम करने के लिए अप्रवासियों को बाहर निकालने की बात कही थी।